फाइनली मैंने Attack On Titan के दो सीजन देखे, वो भी दो दिन में। हाँ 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 बहुत ही लेट देख रहा हूँ, मुझे पता है। और हाँ मेरे दिमाग में एक वियर्ड सा क्वेश्चन आ रहा है, इन सारे टाइटन को कुछ दिखाया नहीं है, इसका मतलब इनको बच्चे कैसे होते हैं? और कुछ अलग होता होगा तो कुछ छोटे हैं, कुछ बड़े हैं, कैसे होता होगा? हाँ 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 वी क्या सोच रहा है तू? Back to the point Attack on Titan की जो स्टार्टिंग है उसमें मुझे बोरिंग सा लग रहा था। मतलब कि स्टार्टिंग बोरिंग नहीं है, स्टार्टिंग में पाँच मिनट में सबसे बड़ा टाइटन आ जाता है और बहुत सारे टेरिबल सीन्स दिखाया है और लिटरली सबको ऐसे मच्छर जैसे मारते हैं ना कि समझ में नहीं आता कि क्या हो रहा है। मेन चीज ये हो रही थी कि टाइटन बहुत ही ओवर पावर लग रहे थे और इसी वजह से मुझे पता नहीं चल रहा था कि इन्हें रोकेंगे कैसे। To be honest with you, पहले दो से तीन एपिसोड तक मैं कनेक्ट नहीं हो पा रहा था। अपना संदीप महेश्वरी मोटिवेशनल लाइन दे रहा था कि मैं ये करूंगा वो करूंगा, वर्ल्ड को चेंज करूंगा। इंस्टा पे इतने सारे स्पॉइलर आते हैं, उसके वजह से मुझे सॉर्ट ऑफ पता था कि ईरन के पास कुछ ना कुछ पावर है। बट जब भी मिकासा को बचाने के लिए वो टाइटन बन के आता है ना, वहां पे ही मैं पागल हो गया था। उसका मरना एक तो मुझे डाइजेस्ट नहीं हुआ था कि इतने जल्दी ये कैसे मर गया, और उसके बाद वो तुरंत उसकी एंट्री एंड ऑल, वो सारी चीजें बहुत ही अच्छे से दिखाई गई। और यहाँ तक मुझे क्या भ्रम था पता है कि मिकासा ईरन की बहन है, पर बाद में जाके मुझे सब पता चल गया। उन दोनों का वो स्टोरी आर्क भी अच्छा था, जहाँ पे ईरन छोटा था तभी उसको मिकासा को बचाने के लिए जाता है और बाद में उसे कैसे अडॉप्ट किया जाता है। अभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है ना, Attack On Titan देखने से पहले मेरा माइंड कुछ अलग ही था। मुझे क्या लगा था कि ये बड़े बड़े बींग्स है, इनको मारेंगे कैसे, इन्हें रोकेंगे कैसे, ओवरऑल सर्वाइवल कैसा रहेगा, इसके ऊपर ये सीरीज रहेगी। But to be honest with you, ये बोरिंग सा लगता है, बट जब भी तुम सीरीज चालू करोगे ना, ईरन का जैसे सीक्रेट रिवील हो ही जाता है, उसके बाद बहुत सारे सीक्रेट रिवील होने लगते हैं। तुरंत एनी भी एक टाइटन निकलती है, ऊपर से उनकी जो वॉल बनाई गई है वो भी टाइटन्स के वजह से है। बहुत सारे अनबिलीवेबल ट्विस्ट आ गए और आगे क्या होगा ना, इसके लिए दिमाग दौड़ने लगता है। सेकेंड सीजन तो और भी पीक पे लेके गया। ईरन की तो अलग ही पावर दिखाई एंडिंग में, और ईरन और मिकासा की एंडिंग वाली सीक्वेंस में जो बातें दिखाई गई वहां पे मेरी फट गई थी। मुझे लगा मिकासा तो गई, बट अभी तक सब अच्छा है। और सबसे बेस्ट सीजन टू तक मुझे जो कैरेक्टर पसंद है उसके रिलेटेड बात करते हैं। अगर अदाओं पे जिसके मैं फिदा हूँ वो मिकासा ही है। उसके बाद मैं रखूंगा लीवी को। कौन से ब्रांड की पहनता है पता नहीं, बट ये खुद एक ब्रांड है। उसका रहना, उसका एटीट्यूड, हाय हाय। और उसके बाद इरविन स्मिथ कमांडर, भाई पूछो ही मत, भाई बंदे का हाथ कट गया था और जब भी बातें करता है ना अलग ही आग लगती है। और वो हाथ कट गया, वहां पे मेरा भी थोड़ा कट गया कि भाई अब भी इसका हाथ कट गया, आगे जाके क्या दिखाएगी इसके रिलेटेड। और उसके बाद गरीबों का टोनी स्टार्क आर्विन, <laughs> मतलब कुछ भी मिस्ट्री रहेगा इसका दिमाग पहले ही दौड़ता है। सो सीरीज की शुरुआत ही एक बड़े वाले के साथ हुई, भाई टाइटन के साथ। वी क्या सोच रहा है। सो आगे जाके भी ये सीरीज कितने बड़े बड़े क्वेश्चन मुझे दिलाती है, इसके लिए मैं तो एक्साइटेड हूँ। सो प्रोबेबली अभी तक बहुत सारे जन ने ये सीरीज देख चुके हैं और जिन्होंने नहीं देखी है उन्हें ये वीडियो शेयर करके बताना कि कितनी इंटरेस्टिंग है ये। सो आगे के सीजन्स के ऊपर भी मेरा पर्सपेक्टिव क्या है इसके रिलेटेड भी वीडियो बनाएंगे अगर इस वीडियो को अच्छा सपोर्ट मिला तो। So that's it for the today, we अलविदा लेता है।